हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। आज मेरी बेटी का एग्ज़ाम था कोचिंग का, तो काफ़ी लंबे टाइम से वो बस प्रिपरेशन कर रही थी, बाहर नहीं निकल रही थी। आज एग्ज़ाम देने बाहर निकली तो हमने सोचा उसको वहीं लेकर और थोड़ा सा घुमा देते हैं, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास एक बार स्टार्ट हो गई तो वो बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। हम लोग आए वहाँ पर, डोसा क्रस्ट से डोसा खिलाया उसको, क्योंकि वो बहुत भूखी भी हो रही थी और उसको शौक़ है थोड़ा खाने का। तो डोसा क्रस्ट बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ डिफरेंट वैरायटीज़ के डोसा मिलते हैं। और उसके बाद हम लोग ने सोचा कि थोड़ा सा नेचुरल हवा में घूम लेते हैं। सामने ही एक पार्क है जो कि बहुत पुराना और बिल्कुल इतनी गजब की लोकेशन है, सिटी के सेंटर में है, जबकि इस पार्क को इस तरह से उसको अनदेखा कर दिया गया था। एकदम आलतू फालतू लोग बैठते थे, लाइट्स नहीं थी, अंधेरा पड़ा रहता था, कोई भी इसकी रख रखाव नहीं था इसका। फिर धीरे धीरे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के थ्रू इसको डेवलप किया जा रहा है। हमने सोचा अंदर जाते हैं, थोड़ा सा बैठेंगे, देखते हैं कैसा क्या। आइसक्रीम ली, उसके बाद हम पार्क में गए, वहाँ पर थोड़ा हमने टाइम स्पेंड किया, बैठे। काफ़ी सारे एक्सरसाइज के इंस्ट्रूमेंट लगे हुए हैं और बच्चों के लिए झूले लग गए हैं अब तो, और वॉकिंग पाथ बने हुए हैं, फ्लावर्स लगा दिए गए हैं। धीरे धीरे इसको डेवलप किया जा रहा है इस पार्क को भी। हम यहाँ बैठे, हवा अच्छी, बहुत ही अच्छी हवा चल रही थी, मौसम बहुत अच्छा था। थोड़ा टाइम स्पेंड किया। हमारा प्लान था मूवी कोई देख लेते आज, तो कोई मूवी ही नहीं थी ऐसी जो देखी जाए। मिसेस चटर्जी वर्सेस नॉर्वे है, लेकिन उसका टाइमिंग बहुत ही हम मतलब हमको सूट नहीं कर रहा था, because वो नाइट में था और नाइट शोज़ हम लोग प्रेफर नहीं करते, हम बहुत दूर रहते हैं सिटी से। तो हम लोग ने सोचा कि थोड़ा सा बस मॉल ऐसे ही घूम लेते हैं और इसके बाद हम मॉल निकल गए। पार्क के पार्क के सामने ही मॉल है हमारा, एक छोटा सा मॉल है, वहाँ निकल गए। वहाँ पे हम लोग रिलायंस, फिर उसके बाद west side, Max, Easy Buy, Trends, सारा कुछ घूम लिया हमने। हमें कुछ भी नहीं लेना था, मौज मस्ती करते हुए निकलना था। बट मैं एक सूट ले आई अपने लिए लिमिटलेस से। कोई भी मूड नहीं था, बट मुझे इतना पसंद आ गया कि एक सूट तो बनता है, और मैंने फाइनली एक सूट खरीद लिया अपने लिए। तो बिना सोचे समझे की गई शॉपिंग है ये। कहीं जाओ तो फिर तो मेरा मूड हो ही जाता है, कितना भी प्लान करके जाऊँ कि कुछ भी नहीं लेना है, कुछ भी नहीं लेना है, बट मैंने अपनी बेटी के लिए एक शॉर्ट्स लिया और अपने लिए एक सूट ले लिया। बस फिर हम घर आ गए।